हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं शुभम पुरोहित, आपका geography एजुकेटर, स्वागत करता हूं आपके favourite YouTube channel Magnet Brains पर। Magnet Brains जो कि फेमस है पूरे इंडिया में क्वालिटी कंटेंट सिस्टमेटिकली प्रोवाइड करने के लिए, जहां पर आपको किंडरगार्टन से लेकर Class 12 तक की सभी कक्षाएं मिलती हैं इंग्लिश मीडियम में, और छठवीं से लेकर बारहवीं तक हम आपको प्रोवाइड करते हैं हिंदी माध्यम में सभी कक्षाएं। साथ ही साथ अगर आप ई नोट्स और ई बुक्स लेना चाहते हैं तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हिंदी माध्यम में हम जिन बोर्ड्स को कवर करते हैं वो बोर्ड्स हैं Delhi board, Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड। इन सभी बोर्ड्स में आप हमारी कक्षाएं अवेल कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, हम कक्षा बारहवीं की बुक जिसका नाम है मानव भूगोल के मूल सिद्धांत, इस बुक को पढ़ रहे हैं। इस बुक का चैप्टर नंबर सात हम लोग पढ़ रहे थे जिसका नाम है परिवहन एवं संचार। इस चैप्टर में अब तक हम लोगों ने विभिन्न परिवहन के जो साधन हैं उनके बारे में जाना। हम लोगों ने सड़क परिवहन को देखा, हम लोगों ने जल परिवहन को देखा, हम लोगों ने वायु परिवहन और साथ ही साथ पाइपलाइंस के बारे में हम लोगों ने डिस्कस डिस्कशन किया। उम्मीद करता हूं आप लोगों ने सारी वीडियोस जो हैं वो देखी होंगी। आज की इस वीडियो में हम लोग संचार माध्यम के बारे में पढ़ेंगे। तो संचार के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। परिवहन और संचार मैंने आप लोगों को बताया दोनों जुड़े ही टॉपिक होते हैं। पहले समय में परिवहन के साधनों के द्वारा ही संचार किया जाता था, लेकिन आज परिवहन और संचार जो साधन हैं वो अलग-अलग हैं। उम्मीद करूंगा आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। वीडियो अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो भाई संचार यानी Communication, तो मैंने आप लोगों को बताया ना पहले समय में परिवहन और संचार जुड़े हुए थे। क्यों? क्योंकि पहले टेलीफोन, मोबाइल, इंटरनेट जैसी चीजें होती नहीं थी, परिवहन के साधन उतने फास्ट नहीं थे, पहिए का आविष्कार नहीं हुआ था। एक जगह से दूसरी जगह इंसान ही संदेश ले जाया करते थे, एक जगह से दूसरी जगह। लेकिन आज के समय में ऐसा नहीं होता है। आज के समय में परिवहन के साधन अलग हैं, सड़क मार्गों के थ्रू ट्रक, कार, अगर हम लोग देखें रेल मार्ग, वायु मार्ग, तो ये अलग हैं, लेकिन संचार के साधन अलग हैं। टेलीफोन, मोबाइल, इनका यूज अलग होता है। तो आइए देख लेते हैं हम लोग क्या लिखा गया है। लंबी दूरियों के संचार हेतु मनुष्य ने अनेक विधियों का प्रयोग किया, जिनमें से टेलीग्राफ और टेलीफोन महत्वपूर्ण थे। टेलीग्राफ पश्चिम में अमेरिका के उपनिवेशवाद का साधन बना। तो टेलीग्राफ जो था पहले चलता था टेलीफोन से पहले, और अमेरिका जो गुलाम बना था ब्रिटेन का ही, वो टेलीग्राफ की वजह से बना था, क्योंकि ब्रिटेन ने बहुत ज्यादा यूज किया था। आरंभिक और मध्य बीसवीं शताब्दी के दौरान अमेरिकी टेलीग्राफ और टेलीफोन कंपनी का संयुक्त राज्य अमेरिका के टेलीफोन उद्योग पर एकाधिकार था। तो अमेरिका का एकाधिकार था, मोनोपोली थी। वास्तव में टेलीफोन अमेरिका के नगरीकरण का एक क्रांतिक कारक बना। जैसे जैसे नगरीकरण हुआ, अमेरिका में शहरों का विकास हुआ, विकसित जनसंख्या जो है धीरे धीरे जो बनी, उसमें टेलीफोन का एक महत्वपूर्ण रोल था। फर्मों ने अपने कार्यों को नगर स्थित मुख्यालयों पर केंद्रित कर दिया और अपने शाखा कार्यालय छोटे नगरों में खोल दिए। अब टेलीफोन के कारण क्या हुआ कि जो जो मुख्य मुख्य नगर थे, बड़े बड़े महानगर हुआ करते थे, वहां पर एक मुख्य कार्यालय हुआ करता था और जो छोटे छोटे कार्यालय हुआ करते थे, <coughs> सॉरी, जो छोटे छोटे कार्यालय हुआ करते थे वो मुख्य महानगरीय कार्यालय से जुड़ गए। और कैसे जुड़ गए? टेलीफोन की मदद से जुड़ गए। ठीक है, क्योंकि अब निगरानी करने के लिए, बातचीत करने के लिए, संचार करने के लिए टेलीफोन का प्रयोग होने लगा। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये स्लाइड बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। आज भी टेलीफोन सर्वाधिक प्रयोग की जाने वाली विधा है। विकासशील देशों में उपग्रहों द्वारा संभव बनाया गया सेलफोन का प्रयोग ग्रामीण संपर्क के लिए महत्वपूर्ण है। तो भाई टेलीफोन का प्रयोग तो आज भी होता है, आज भी टेलीफोन जो है वो यूज करते हैं, लेकिन सेलफोन आज के समय में बहुत कॉमन चीज हो चुकी है। मोबाइल फोन बहुत कॉमन चीज हो चुकी है। ग्रामीण क्षेत्रों में संचार माध्यम के लिए टेलीफोन ने एक, या सॉरी सेलफोन ने एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है। आज विकास अद्भुत गति से हो रहा है। पहला प्रमुख पारवेधन ऑप्टिकल फाइबर तारों द्वारा प्रयोग है। बढ़ती प्रतिस्पर्धा का सामना करती कंपनियों ने पूरे विश्व में ऑप्टिकल तारों को समाविष्ट करने के लिए अपनी तांबे की तारों वाली प्रणालियों को उन्नत कर लिया है। ठीक है, प्रकाश तंतु इंग्लिश में बोला जाता है। ऑप्टिकल फाइबर की जो लाइंस है आप लोगों ने देखा होगा हर शहर में आ चुकी हैं। ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी हर शहर में पहुंच चुकी है, गांव तक में पहुंच चुकी है। तो ये ऑप्टिकल फाइबर वाली जो लाइन है, प्रकाश तंतु इसको बोलते हैं हिंदी में, ये लाइन्स जो हैं वो पूरे शहर में बिछ चुकी हैं। इस वजह से जो टेलीफोन संचार है, सेलफोन जो है, इंटरनेट जो है वो हर जगह पहुंच गया है। इनसे आंकड़ों की विशाल मात्राओं का तीव्रता से होता क्या है भाई, प्रकाशिक तंतु या ऑप्टिकल फाइबर से इसमें विशाल जो आंकड़े होते हैं, आंकड़ों की विशाल मात्राओं का तीव्रता से सुरक्षात्मक और लगभग त्रुटि रहित संप्रेषण संभव होता है। 1990 के दशक में सूचनाओं के अंकीकरण के साथ दूरसंचार का धीरे-धीरे कंप्यूटर के साथ विलय हो गया। परिणाम स्वरूप एक समन्वित नेटवर्क बना जिसे इंटरनेट के नाम से जाना जाता है। अब इंटरनेट के बारे में तो आप सभी को पता ही है, ग्लोबल विश्व बन चुका है, पूरे विश्व के देश आपस में कनेक्ट हो चुके हैं इंटरनेट के माध्यम से।
हम लोग बात कर लेते हैं सैटेलाइट कम्युनिकेशन यानी उपग्रह संचार के बारे में। बहुत महत्वपूर्ण टेक्नोलॉजी आप सभी को पता है। आज इंटरनेट पृथ्वी पर सबसे बड़े विद्युतीय जाल के रूप में 100 से अधिक देशों के लगभग 1000 करोड़ लोगों को जोड़ता है। ये बहुत बड़ा डेटा है, याद रखिएगा। 1970 से जब से संयुक्त राज्य अमेरिका एवं पूर्वी सोवियत संघ के द्वारा अंतरिक्ष विज्ञान के क्षेत्र में अग्रणी शोध किया गया, तब से उपग्रह के माध्यम से होने वाले संचार ने संचार तकनीक के क्षेत्र में एक नवीन युग का आरंभ किया। तो आप लोगों से बोला जा रहा है शुरुआत कहां से हो रही है? संयुक्त राज्य अमेरिका से 1970 से, जब से संयुक्त राज्य अमेरिका एवं पूर्वी सोवियत संघ के द्वारा। भाई हो ये रहा था कि कोल्ड वॉर चल रहा था, संयुक्त राज्य अमेरिका जिसको हम यूएस बोल रहे हैं और यूएसएसआर जो है उनके बीच शीत युद्ध चल रहा था, कोल्ड वॉर चल रहा था। स्पेस टेक्नोलॉजी का प्रयोग जो है बहुत दोनों ही देश कर रहे थे, स्पेस में जाने की होड़ लगी हुई थी। ऐसे में नवीन नवीन टेक्नोलॉजी या तकनीक का विकास हो रहा था और इसी कड़ी में विकास हुआ उपग्रह संचार या सैटेलाइट कम्युनिकेशन का। ठीक है, पृथ्वी की कक्षा में कृत्रिम उपग्रहों के सफलतापूर्वक प्रेक्षण के कारण अब ग्लोब के उन दूरस्थ भागों को जोड़ा गया जिनका यथा स्थान सत्यापन सीमित था। तो पहले भाई हम लोग सिर्फ जानते थे कि वहां कोई देश है, कोई गांव है, लेकिन आज के समय में तो वहां तक बातें पहुंच रही हैं, लोग वहां पर जा रहे हैं संचार की मदद से। ठीक है, क्योंकि संचार अगर विकसित हो जाता है तो परिवहन के साधन विकसित हो जाते हैं, परिवहन के साधन विकसित हो जाते हैं तो संचार विकसित हो जाता है। दोनों ही चीजें आपस में जुड़ी हुई हैं। ठीक है, तो सैटेलाइट कम्युनिकेशन बहुत महत्वपूर्ण है। सैटेलाइट टेक्नोलॉजी ही आज के समय में जो है प्रोमिनेंट है, हर देश में यूज हो रही है। इस तकनीक के प्रयोग द्वारा दूरी के संदर्भ में संचार में लगने वाले इकाई मूल्य एवं समय में होने वाली वृद्धि को नियंत्रित कर लिया गया है। हमें पता है समय की तो बहुत बचत हो गई है, जिसका तात्पर्य यह है कि 500 किलोमीटर की दूरी तक होने वाले संचार में लगने वाली लागत उपग्रह के द्वारा 5000 किलोमीटर की दूरी तक होने वाली संचार लागत के बराबर है। सोचकर देखिए कि 500 किलोमीटर की दूरी तक लगने वाले संचार में जो लागत लगती है, उपग्रह के द्वारा 5000 किलोमीटर में जो लागत लगती है उसके बराबर हो गई है। उपग्रह विकास के क्षेत्र में भारत ने भी बड़े कदम उठाए हैं। आर्यभट्ट का 19 अप्रैल उन्नीस को और भास्कर एक का उन्नीस में तथा रोहिणी का 1980 में प्रक्षेपण किया गया। तो उपग्रह संचार के क्षेत्र में हमें पता है कि ये हम लोगों ने सैटेलाइट लॉन्च किए थे, आर्यभट्ट लॉन्च किया था, भास्कर फर्स्ट लॉन्च किया था और रोहिणी जो है वो लॉन्च किया था। हम भी धीरे धीरे उपग्रह संचार के क्षेत्र में आगे बढ़ रहे थे। ये आर्यभट्ट का चित्र आप लोगों को दिया गया है। ठीक है, कभी ना कभी सुना होगा आप लोगों ने सैटेलाइट, ये सब कृत्रिम सैटेलाइट है, याद रखिएगा।
18 जून 1981 को एप्पल का प्रक्षेपण एरियन रॉकेट के द्वारा किया गया। भास्कर, चैलेंजर तथा इनसेट वन बी ने लंबी दूरी के संचार, दूरदर्शन तथा रेडियो को अत्यधिक प्रभावी बनाया। आज दूरदर्शन के माध्यम से मौसम की भविष्यवाणी एक वरदान बन गई है। ये बात सही है कि दूरदर्शन भी आज के समय में हम लोग नहीं देखते। दूरदर्शन के अतिरिक्त हजारों ऐसे चैनल चल गए हैं जो उपग्रह संचार के माध्यम से ही संभव हो पाए हैं। उपग्रहों ने मानव जीवन को अनेक प्रकार से प्रभावित किया है। आप हर समय अपने मित्रों को फोन करने के लिए एवं छोटे संदेश प्रेषित करने के लिए सेलफोन का प्रयोग करते हैं अथवा केबल दूरदर्शन का पर लोकप्रिय कार्यक्रमों को देखने के लिए आप उपग्रह संचार सेवा का प्रयोग करते हैं। तो भाई आज के समय में मोबाइल फोन, आज मोबाइल फोन या उपग्रह संचार की मदद से आप लोग देख लीजिए, वीडियोस देख पा रहे हैं आसानी से, Magnet Brains चैनल से जुड़े हुए हैं। तो उपग्रह संचार ही तो है, सैटेलाइट Communications ही तो है। अब हम लोग देख लेते हैं साइबर स्पेस इंटरनेट के बारे में। इंटरनेट आप सभी को पता है, बहुत इस चैप्टर में जितनी बातें हैं देखिए संचार के बारे में दी हुई है ना, उनसे कहीं ज्यादा बातें आप लोगों को पहले से ही पता है, ठीक है, क्योंकि इसमें जो टेक्नोलॉजी का, जिन टेक्नोलॉजी का जिक्र किया गया है, जिन बातों को बताया गया है, वो लगभग 15-20 साल पहले जो है जा चुकी हैं। आज के समय में देखिए टेलीफोन का प्रयोग बहुत कम होता है, सेलफोन का प्रयोग होता है, लेकिन टेलीफोन के बारे में बताया है, दूरदर्शन के बारे में बताया है, लेकिन दूरदर्शन आज के समय में आप लोगों को पता है बहुत कम लोग देखते हैं, कमर्शलाइज चैनल बहुत ज़्यादा हो गए हैं। इंटरनेट के बारे में जितनी बातें यहाँ पर ली गई, लिखी गई हैं, उससे ज़्यादा आप लोगों को पता है। तो साइबर स्पेस विद्युत द्वारा कंप्यूटरीकृत स्पेस स्पेस का संचार है या वर्ल्ड वाइड वेबसाइट जैसे इंटरनेट के द्वारा आवृत है। सरल शब्दों में यह भेजने वाले और प्राप्त करने के वाले के शारीरिक संचलन के बिना कंप्यूटर पर सूचनाओं के प्रेषण और प्राप्ति की विद्युतीय अंकीय दुनिया है। कुल मिलाकर ये बोला जा रहा है कि अब एक जगह से दूसरी जगह संदेश पहुंचाने के लिए आपको शारीरिक रूप से जाने की आवश्यकता नहीं पड़ती, अब तो बिना जाए ही संदेश पहुंच जाते हैं। इसे इंटरनेट के नाम से भी जाना जाता है। साइबर स्पेस हर जगह विद्यमान है, या किसी कार्यालय में, जल में चलती नौका में, उड़ते जहाजों में और वास्तव में कहीं भी हो सकता है। ठीक है, तो कहीं भी हम लोग देखते हैं इंटरनेट का प्रयोग आज के समय कर सकते हैं। जिस गति से इलेक्ट्रॉनिक नेटवर्क का विस्तार हुआ है वह मानव इतिहास में अभूतपूर्व है। इंटरनेट प्रयोक्ता उन्नीस सौ पंचानवे में 5 करोड़, 2000 में 40 करोड़, 2010 में 200 करोड़ हैं। ठीक है, 200 करोड़ इंटरनेट प्रयोग करता है हमारे पूरी दुनिया की अगर हम लोग बात कर लें तो। विगत कुछ वर्षों में वैश्विक प्रयोक्ताओं का संयुक्त राज्य अमेरिका से विकासशील देशों में स्थानांतरण हुआ है। संयुक्त राज्य अमेरिका में प्रयोक्ताओं का प्रतिशत अंश उन्नीस सौ पंचानवे में छियासठ प्रतिशत रह गया है। तो ये डेटा बहुत महत्वपूर्ण है, कई बार कोट करने के लिए आ सकता है कि विगत कुछ वर्षों में वैश्विक प्रयोक्ताओं का, प्रयोक्ता मतलब जो इंटरनेट का प्रयोग करते हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका से विकासशील देशों में स्थानांतरण हुआ। अब क्या हो गया है कि भाई विकसित देशों में तो टेक्नोलॉजी, इंटरनेट सैचुरेशन वहां पर आ ही गया है, संतृप्त अवस्था आ गई है। अब धीरे धीरे टेक्नोलॉजी ट्रांसफर हो रही है ऐसे देशों में जो अल्पविकसित हैं या फिर विकासशील हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका में प्रयोक्ताओं का प्रतिशत अंश उन्नीस सौ पंचानवे में छियासठ प्रतिशत रह गया है। अब विश्व के अधिकांश प्रयोक्ता संयुक्त राज्य अमेरिका, ब्रिटेन, जर्मनी, जापान, चीन और भारत में है। ये बात आप लोगों को याद रखनी है। जैसे कि करोड़ों लोग प्रतिवर्ष इंटरनेट का प्रयोग करते हैं, साइबर स्पेस लोगों के समकालीन आर्थिक और सामाजिक स्पेस को ईमेल, ई वाणिज्य, ई शिक्षा और ई प्रशासन के माध्यम से विस्तृत करेगा। तो आज के समय में तो ई लर्निंग का जो है प्लेटफॉर्म जो है इनकी मदद से आप देख लीजिए वीडियो देख पा रहे हैं। ई कॉमर्स आ गया है जहाँ फ्लिपकार्ट, अमेजोन के माध्यम से आप शॉपिंग कर पा रहे हैं। आप लोगों ने ई गवर्नेंस का नाम सुना होगा। ई गवर्नेंस में आज के समय में सरकार की विभिन्न योजनाओं से आप जुड़ जाते हैं, योजनाओं के बारे में पता चल जाता है आप लोगों को। फैक्स, टेलीविजन और रेडियो के साथ इंटरनेट समय और स्थान की सीमाओं को लांघते हुए अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचेगा। ठीक है, तो समय तो आज के समय में लगता ही नहीं है, एक क्लिक के माध्यम से आप सूचनाओं को दूसरी जगह पहुंचा सकते हैं। ये आधुनिक संचार प्रणालियां हैं जिन्होंने परिवहन से कहीं ज्यादा वैश्विक ग्राम की संकल्पना को साकार किया है। ग्लोबल जो है विलेज बन गया है। पहले के समय में क्या था, दुनिया बहुत बड़ी लगती थी, लेकिन इंटरनेट ने तो दुनिया को जो है एक हाथ में जो है समेट कर रख दिया है। हमारे मोबाइल फोन में पूरी दुनिया की एक्सेस जो है वो हो जाती है। आज के समय में हम दुनिया भर की सारी चीज़ें जो हमें देखना हो, चाहे हम हमें शॉपिंग करनी हो, हमें जुड़ना हो किसी दुनिया के देश से, के दूसरे देश के नागरिकों से, हम सिर्फ हमारे मोबाइल फ़ोन से जुड़ सकते हैं। और इसी को बोलते हैं ग्लोबल विलेज। क्या ठीक है, क्या बोलते हैं, वैश्विक ग्राम, ग्लोबल विलेज की संकल्पना यहाँ पर आ चुकी है। मतलब एक पूरी दुनिया जो है ना एक गांव बन चुकी है आज के समय में। पहले एक गांव से दूसरे गांव में मतलब जाने में भी समय लगता था, एक गांव के अंदर ही दूसरी जगह जाने में समय लगता था, और अब अब तो जो है पूरी दुनिया में कहीं भी पलक झपकते ही बात की जा सकती है। जैसे जैसे तकनीक का विकास हो रहा है तथा सुरक्षात्मक दृष्टिकोण से इस पर लगाए गए प्रतिबंध समाप्त हो रहे हैं, निजी व्यावसायिक कंपनियों, शैक्षणिक संस्थानों तथा संस्कार द्वारा इन सूचनाओं तथा उपग्रहों चित्रों का असैनिक क्षेत्रों जैसे नगरीय नियोजन, प्रदूषण नियंत्रण, वन विनाश से प्रभावित क्षेत्रों को ढूंढना, सैकड़ों भौतिक प्रतिरूपों एवं प्रक्रमों को पहचानने हेतु किया जाएगा। कुल मिलाकर ये बोल रहे हैं कि पहले के समय में तो क्या था कि इस इंटरनेट टेक्नोलॉजी हमारे हमने सिर्फ सेना के क्षेत्र के लिए प्रयोग की थी कि भाई डिफेंस के लिए हम लोगों ने प्रयोग की थी, आम नागरिक प्रयोग नहीं करते थे।
ठीक है, इसलिए तो इस पे इंटरनेट का प्रयोग हुआ था। लेकिन आज के समय में इंटरनेट देख लीजिए, डिफेंस के अलावा दुनिया भर की कितनी चीजें हैं जिसमें इंटरनेट का प्रयोग हो रहा है। और आज मैं आज के समय में तो पर्यावरण अनुकूल जितनी भी चीजें हैं, जितने भी कदम हम उठा रहे हैं, उनमें बहुत बहुत महत्वपूर्ण रोल आ गया है। जैसे कि जहाँ कहाँ पर प्रदूषण हो रहा है उन क्षेत्रों को पहचानना, जहाँ पर वनों की बहुत ज़्यादा कटाई हो रही है उन क्षेत्रों को पहचानना, इसके लिए इंटरनेट, नगरीय नियोजन के लिए अगर हम लोग देखें पूरे टाउन प्लानिंग के लिए इंटरनेट का प्रयोग कितना महत्वपूर्ण हो गया है। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को अभी तक इस वीडियो में मैंने जो भी बताया है बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। संचार में जितनी भी बातें हम लोगों ने डिस्कस की हैं, मैंने बताया आप लोगों को कि बहुत सी बातें आप लोगों को पता है, बस समेट लेनी है, एक जगह रख लेनी है, पूछ लिया जाए तो जो पता है वो लिख देना है। उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। ठीक है, इसी तरीके से सीबीएसई बोर्ड के साथ Delhi board, Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड में मैग्नेट ब्रेन्स आप लोगों को क्लासेस प्रोवाइड करता है। साथ ही साथ वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस भी Magnet Brains चैनल द्वारा चलाई जा रही हैं। www.magnetbrains.com ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है जिसका इंटरफेस आप मेरे पीछे यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर सारे कोर्सेज अपडेटेड फॉर्म में सिंक्रोनाइज वे में आप लोगों को नज़र आ जाएंगे। किसी भी तरीके की कोई दिक्कत आप लोगों को महसूस नहीं होगी। डे टू डे अपडेट्स के लिए आप हमारे सोशल मीडिया चैनल्स के साथ भी जुड़ सकते हैं। जिन सोशल मीडिया चैनल्स पर हम उपलब्ध हैं वो हैं YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram और व्हाट्सएप चैनल। आपको करना क्या है, इन सभी चैनल्स को सब्सक्राइब कर लेना है, आज की इस वीडियो को ढेर सारा प्यार देना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और डाउट की स्थिति में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके डाउट पूछ लेना है। ई नोट्स और ई बुक्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं Next Video में। Thank you, thank you so much.